Hello guys, welcome back to the new video. आज के इस वीडियो के अंदर दोस्तों top five best naked upcoming बाइकों के बारे में बात करेंगे जो कि इंडियन टू व्हीलर मार्केट में 2023 में लॉन्च होने वाली हैं। दोस्तों अगर आप कोई 150 या फिर 160 या फिर कोई नेकेड स्पोर्ट्स सेगमेंट की बेस्ट बाइक को बाय करने का सोच रहे हैं तो आप थोड़ा सा वेट कर सकते हैं और आप इस वीडियो को पूरा देख सकते हैं। बिकॉज वेट इसलिए कर सकते हैं क्योंकि काफ़ी सारी new premium bikes Indian two wheeler market में लॉन्च होने वाली हैं और आप इस वीडियो को पूरा इसलिए देख लेना क्योंकि 2023 में जो अपकमिंग बाइक है वो कौन कौन सी आने वाली हैं, आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। विदाउट टाइम वेस्ट के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप हमारे चैनल पर नए आए हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लेना। दोस्तों इस लिस्ट की फर्स्ट अपकमिंग बाइक है हीरो की तरफ से Xtreme 160R। Indian two wheeler market में हीरो की एक्सट्रीम 160R जो है काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही है, जिसकी वजह से हीरो अब बहुत जल्द एक्सट्रीम 160R के नेक्स्ट जनरेशन मॉडल को लॉन्च करने वाला है। ये bike Indian two wheeler market में टेस्टिंग के दौरान देखी गई, जिसकी वजह से ये पिक्चर्स जो है लीक हो चुकी हैं। बाइक के काफ़ी सारे फीचर्स रिवील हो चुके हैं। बाइक में आपको फ्रंट में अपसाइड डाउन फ्रंट फोक देखने को मिलेंगे, ड्यूअल चैनल एबीएस देखने को मिलेगा, ऑल एलईडी लाइट्स का सेटअप पहले भी आपको देखने को मिलता था, अब भी आपको देखने को मिलेगा। एंड सेकंड मेजर चेंज आपको देखने को मिलेगा B S six phase two compliant engine, जो कि आपको OBD2 सेंसर के साथ देखने को मिलेगा, बिकॉज 2023 अप्रैल से मैंडेटरी हो चुका है, तो आपको ये फीचर देखने को मिलेंगे डेफिनेटली। साथ ही बाइक के इंजन में आपको फोर वॉल्व इंजन में ऑफर करने वाला है हीरो, जो कि आपको सिक्स स्पीड गियरबॉक्स ट्रांसमिशन के साथ देखने को मिलेगा, जिसकी वजह से बाइक की पावर में आपको काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। सिक्स स्पीड गियरबॉक्स ट्रांसमिशन की वजह से बाइक के इंजन में रिफाइनमेंट, रिलायबिलिटी एंड बाइक के इंजन में स्मूथनेस आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी। बाकी दोस्तों यही कुछ मेजर चेंज इस बाइक के अंदर होने वाले हैं, जो कि आप पिक्चर्स में देख सकते हैं। बाकी बाइक के अंदर आपको रियर प्रोफाइल में सेम ऐसी देखने को मिलेगी, जो कि आप फोटो के अंदर चेकआउट कर पा रहे होंगे। फ्रंट में आपको यूएसडी सस्पेंशन क्लियरली देख पा रहे होंगे, जो कि ये पिक्चर जो लीक हुई है उसमें बिल्कुल क्लियर आप चेकआउट कर पा रहे होंगे। डेफिनेटली आपको देखने को मिलने वाले हैं। इस बाइक का आप वेट कर सकते हैं, बहुत जल्द मार्केट में हीरो इस बाइक को लॉन्च करने वाला है। ओके, अब बात करते हैं नेक्स्ट बाइक के बारे में, जो कि रहती है Suzuki Gixxer 155। Naked sport segment की Suzuki Gixxer Indian two wheeler market में काफ़ी पॉपुलर बाइक है और इसी वजह से इस बाइक को सुजुकी लाइक इसके नेक्स्ट जनरेशन मॉडल को लॉन्च करने वाला है, जिसमें आपको मेजर चेंज देखने को मिलेगा बाइक के इंजन में, जो कि आपको B S six phase two compliant engine देखने को मिलेगा विद OBD2 सेंसर के साथ। बाइक के फ्रंट में आपको इस बार प्रोजेक्टर हेडलाइट देखने को मिलेगी एंड बाइक के फ्रंट में आपको अपसाइड डाउन फ्रंट फोक्स देखने को मिलेंगे। उसका रीज़न यही है बिकॉज 150 160 सीसी बाइक्स के अंदर काफ़ी सारी बाइक ऐसी हैं करंट में जो कि लाइक ऑफर कर दी है कंपनियों ने यूएसडी सस्पेंशन 150 160 सीसी बाइक्स के अंदर। उन बाइक को कम्पीट करने के लिए सुजुकी जिक्सर 155 के अंदर भी जो है लाइक नेक्स्ट जनरेशन मॉडल के अंदर upside down front forks offer करेगी, जिसकी वजह से बाइक के प्राइस थोड़े से इंक्रीज हो जाएंगे। लाइक अगर B S six phase two compliant engine के साथ बाइक की फ्रंट हेडलाइट में आपको प्रोजेक्टर हेडलाइट देखने को मिलती है, अपसाइड डाउन फ्रंट फोक्स देखने को मिलते हैं, तो बाइक का price eight to ten thousand increase देखने को मिलेगा, जिसकी वजह से बाइक जो है वैल्यू फॉर मनी ही रहने वाली है। बिकॉज प्रीमियम फीचर आपको ऑफर किए जाएंगे तो थोड़े से प्राइस इंक्रीज हो जाएंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी।
बिकॉज सुजुकी जिक्सर काफ़ी सारे लोग इंडियन टू व्हीलर मार्केट में कंसीडर करते हैं बिकॉज उसका लुक काफ़ी ज़्यादा यूनिक है। ओके, ये बाइक मार्केट में जुलाई या फिर अगस्त के आसपास आने वाली है, इसका भी आप वेट कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी बाइक है ये। अब बात करते हैं नेक्स्ट बाइक के बारे में, जो कि रहती है दोस्तों होंडा की तरफ से Honda C B one fifty R X Motion. ये बाइक इंटरनेशनल मार्केट के अंदर काफ़ी टाइम से अवेलेबल है और काफ़ी अच्छा परफॉर्म भी कर रही है। इस बाइक का इंडियन टू व्हीलर मार्केट में होंडा लवर काफ़ी टाइम से वेट कर रहे हैं, जिसकी वजह से होंडा इस बाइक को बहुत जल्द लॉन्च करने वाला है। उसका रीज़न ये भी है कि होंडा ने काफ़ी टाइम से अभी तक इंडियन टू व्हीलर मार्केट में किसी बाइक को अपग्रेड नहीं किया है और ना ही कोई न्यू बाइक लॉन्च की है। इसी वजह से एक्स मोशन को 160 सीसी सेगमेंट में इंडियन टू व्हीलर मार्केट में होंडा लॉन्च करने वाला है। इंटरनेशनल मार्केट के अंदर इस बाइक में आपको 149 सीसी का single cylinder DOHC liquid cooled four valve engine देखने को मिलता है, जो कि मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 20 एचपी की। साथ ही इसमें आपको six speed gearbox transmission देखने को मिलते हैं इंटरनेशनल मार्केट के अंदर। बाइक के फ्रंट में अपसाइड डाउन फ्रंट फोक्स हैं फोर्टी वन एम एम की, जो कि काफ़ी ज़्यादा लाइक आपको मोटे सस्पेंशन देखने को मिलते हैं, जिसकी वजह से एक्सेलेरेशन में आपको काफ़ी अच्छी इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगी। बाइक के इंजन आपको B S six phase two compliant देखने को मिलेगा, जो कि आपको ओ बी डी टू सेंसर के साथ ऑफर की जाएगा। ऑल एल ई डी लाइट्स का सेटअप, काफ़ी अच्छे super wide tubeless tyre, dual channel A B S, rear part में मोनोशॉक सस्पेंशन और ये बाइक आपको डायमंड टाइप के फ्रेम पर देखने को मिलेगी। साथ ही बाइक में आपको डिजिटल टाइप का L C D instrument console offer किया जाएगा, इसका भी आप वेट कर सकते हैं। ये बाइक भी इंडियन टू व्हीलर मार्केट में होंडा लॉन्च करने वाला है। ओके, अब बात करते हैं नेक्स्ट बाइक के बारे में, जो कि रहती है अगेन होंडा की तरफ से Honda C B R one fifty R, जो कि स्पोर्ट्स सेगमेंट की बाइक है। इंडियन टू व्हीलर मार्केट में Honda C B R one fifty R का तो बहुत ही टाइम से वेट किया जा रहा है, लेकिन अभी तक होंडा ने इस बाइक को इंडियन टू व्हीलर मार्केट में लॉन्च नहीं किया है। इंडियन टू व्हीलर मार्केट में Honda C B R one fifty R आ जाती तो काफ़ी सारी बाइक को कम्पीट करेगी ईजिली, बिकॉज इसमें आपको प्रीमियम फीचर के साथ प्राइस काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल देखने को मिलते हैं। इंटरनेशनल मार्केट के अंदर ये बाइक भी काफ़ी टाइम से अवेलेबल है। इसमें अभी आपको 149.4 सीसी का single cylinder liquid cooled engine देखने को मिलता है। Upside down front forks bike के फ्रंट में देखने को मिलते हैं। बाइक के एलईडी हेडलाइट है ऑल, साथ ही आपको टेल लाइट भी एलईडी देखने को मिलती है और इंडिकेटर भी आपको एलईडी ऑफर किए गए हैं। बाइक के अंदर काफ़ी अच्छे एरोडायनेमिक्स हैं, जिसकी वजह से बाइक के अंदर टॉप एंड परफॉर्मेंस में आपको काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। बाकी बाइक के लुक्स, डिजाइन, स्टाइल आप ऑफिशियल वीडियो में देख पा रहे हैं। ये बाइक भी मार्केट में बहुत जल्द आने वाली है, इसका भी आप वेट कर सकते हैं, बिकॉज हमारा इंडियन टू व्हीलर मार्केट इतना बड़ा है तो इन सारी प्रीमियम बाइक को डिजर्व करता है, जिसकी वजह से होंडा को ये bike Indian two wheeler market में लॉन्च करना पड़ेंगी। अब बात करते हैं नेक्स्ट बाइक के बारे में, जो कि रहती है दोस्तों हीरो हार्ले डेविडसन की तरफ से एक्स फोर हंड्रेड फोर्टी। नाम से ही पता लग रहा है कि बाइक में आपको 440 सीसी का इंजन देखने को मिलेगा। ये बाइक काफ़ी टाइम से like Indian two wheeler market में टेस्टिंग की जा रही थी और फाइनली ये बाइक जो है लाइक लॉन्च होने वाली है इंडियन टू व्हीलर मार्केट में जुलाई में। प्रोडक्शन रेडी मॉडल की पिक्चर्स आप देख सकते हैं ऑफिशियल फोटोज़ के अंदर। ये बाइक का लुक आपको रोडस्टर टाइप का देखने को मिलेगा, रेट्रो सेगमेंट की बाइक रहने वाली है और रेट्रो टाइप के कंपोनेंट बाइक के अंदर ऑफर किए गए हैं।
बाइक में आपको 440 सीसी का ऑयल कूल्ड इंजन देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी पावरफुल इंजन है। साथ ही बाइक के लुक्स, डिजाइन और स्टाइल भी काफ़ी ज़्यादा यूनिक है। बाइक के अंदर आपको ऑरेंज कलर की स्टिकरिंग देखने को मिलती है, थ्री डी लोगो हार्ले डेविडसन का देखने को मिलता है एक्स फोर फोर्टी का फ्यूल टैंक पर। काफ़ी अच्छी सिंगल पीस कंफर्टेबल वाइड आपको सीट देखने को मिलती है। राइडिंग करते समय आपको काफ़ी अच्छी कंफर्टेबल राइडिंग पोजीशन देखने को मिलेगी बिकॉज बाइक काफ़ी कंफर्ट है। साथ ही बाइक के फ्रंट में अपसाइड डाउन फ्रंट फोक्स दिए गए हैं, जो कि आप लाइक क्लियरली देख सकते हैं ऑफिशियल फोटोज़ के अंदर। बाइक में ऑल एलईडी लाइट्स का सेटअप है, जो कि आपको राउंड शेप में देखने को मिलने वाली है। फ्रंट में आपको headlight, indicator front and rear दोनों, टेल लाइट भी आपको एलईडी ऑफर की गई है। बाइक के अंदर सिंपल टाइप का एग्जॉस्ट सिस्टम देखने को मिलता है। राउंड शेप में आपको फ्रंट में इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को मिलता है, जिसके अंदर सारे बेसिक रिमाइंडर फीचर हैं। बाइक में काफ़ी अच्छे super wide tubeless tyre offer किए गए हैं। फ्रंट का टायर आपको 100 सेक्शन का देखने को मिलेगा, रियर में आपको 140 बाई 70 सेक्शन का टायर देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी अच्छे सुपर वाइड ट्यूबलेस टायर हैं। इसमें आपको dual channel ABS offer provide कराया गया है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। इस और साथ ही बाइक में आपको राइडिंग मोड्स भी देखने को मिलते हैं। हेडलाइट आपको काफ़ी यूनिक टाइप की देखने को मिलती है, जो कि आपको लाइक सेंटर में डीआरएल भी ऑफर की गई है, डे टाइम रनिंग। ये बाइक दोस्तों टू व्हीलर फ्रेम पर आपको देखने को मिलेगी वेस्ट। साथ ही बाइक में आपको डायमंड कट एलॉय व्हील देखने को मिलते हैं, जो कि बाइक के लुक को काफ़ी ज़्यादा लाइक इन्हेंस करते हैं। ये बाइक मार्केट में बहुत जल्द आने वाली है, इसका आप वेट कर सकते हैं। ये भी काफ़ी अच्छी प्रीमियम बाइक है 440 सीसी की, हीरो प्लस हार्ले डेविडसन की तरफ से, और ये बिल्कुल रेडी टू प्रोडक्शन मॉडल है, जो कि आप ऑफिशियल फोटो के अंदर देख पा रहे हैं। ओके, अब बात करते हैं नेक्स्ट बाइक के बारे में, जो कि बहुत जल्द होंडा हॉर्नेट वर्जन 2.0 के next generation model like Honda Hornet version 3.0 को लॉन्च करने वाला है, जिसमें आपको काफ़ी अच्छे प्रीमियम फीचर देखने को मिलेंगे। B S six phase two compliant engine देखने को मिलेगा ओ बी डी टू सेंसर के साथ। बाइक में dual channel A B S, front में आपको upside down front forks, all LED lights का setup, 6 speed gearbox transmission, साथ ही इंजन में आपको liquid cool technology, build quality भी आपको एकदम नेक्स्ट लेवल देखने को मिलेगी एंड साथ ही आपको न्यू डिज़ाइन, ग्राफिक्स और न्यू लुक्स देखने को मिलेगा, जो कि आप ऑफिशियल वीडियो के अंदर देख पा रहे हैं होंडा की लाइक इस बाइक को। इस बाइक से सिमिलर रहने वाली है होंडा की हॉर्नेट वर्जन 3.0, जो कि इंडियन टू व्हीलर मार्केट में बहुत जल्द 2023 में लॉन्च होने वाली है। तो आप होंडा हॉर्नेट वर्जन 3.0 का भी वेट कर सकते हैं। बाकी दोस्तों ये कुछ 5 बाइक थी जो कि इंडियन टू व्हीलर मार्केट में 2023 में किसी भी मंथ में लॉन्च हो सकती हैं। पांचों बाइकों से रिलेटेड अगर आपका अभी भी कोई डाउट रह गया हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो इन्फॉर्मेटिव या फिर अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लेना, ये वीडियो अपने दोस्तों में शेयर कर देना। मिलते हैं आपसे अगली बार एक ऐसी ही न्यू इंटरेस्टिंग और अपडेटेड वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.